बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम स्पीच टू टेक्स्ट या text to speech दो किस्म की ऐप्स बनाने वाले हैं। तो ऐसा कर लेते हैं, इस लेक्चर को दो पार्ट्स में तकसीम कर लेते हैं। पहला जो है हम करेंगे text to speech, कि आप यहाँ पे टेक्स्ट रखें और वो टेक्स्ट एक स्पीच के अंदर कन्वर्ट हो जाए, जिसको हम एआई वॉइस जनरेटर भी बोलते हैं। आपने टेक्स्ट देना है और वो टेक्स्ट जो है वो एक एआई वॉइस के थ्रू जनरेट हो जाएगा इनटू डिफरेंट थिंग। हम यूज़ करने वाले हैं openai की एपीआई और एपीआई को यूज़ करके एक एप्लीकेशन डेवलप करेंगे यूजिंग Streamlit। वो Streamlit आप में से काफ़ी लोगों को एक यूट्यूबर बनाने में भी हेल्प आउट हो सकती है, कर सकती है। कैसे? कि आप सिर्फ टेक्स्ट लिखें, कहीं से आप इमेजेस उठाएं और उसके ऊपर टेक्स्ट लगाएं, शॉर्ट्स बनाएं, बड़ी बड़ी वीडियोस बनाएं, then it's totally up to you कि आप किस तरीके से इसे यूटिलाइज करते हैं। तरीकाकार आज हम आपको बताने वाले हैं और ऐप्स आपके सामने रखने वाले हैं। आप में से काफ़ी लोगों को ये टास्क पिछले लेक्चर में दिया गया था कि आप खुद से ऐप बनाएं, लेकिन आप में से कुछ लोगों ने बनाई है, कुछ ने नहीं बनाई। सो मैंने सोचा क्यों ना इसको हम खुद ही कंप्लीट कर लें। आपके सामने मैं लेक्चर लेके आता हूँ, स्क्रीन आपके सामने शेयर हो चुकी है। लेक्चर है हमारा आज Streamlit के ऊपर और यहाँ पे मैं एक नया फोल्डर बनाऊंगा जिसका नाम है बारह अंडरस्कोर, इसको मैं बोलता हूँ text to speech. Text to speech के ऊपर ये फोल्डर है। मैं यहाँ पे ऐप डॉट पाई के नाम से ऐप बनाता हूँ और यहाँ पे हम काम स्टार्ट करते हैं text to speech का ऐप का। और ये जो ऐप है ये बेसिकली कैसे बन रही है, क्यों बन रही है, इसके पीछे कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं शामिल हैं, स्क्रीन आपके सामने है। इस स्क्रीन के ऊपर अगर आप text to speech मॉडल पे जाएंगे, openai के मॉडल जो है text to speech, उस पे जाएंगे तो उन्होंने ये कोड दिया हुआ है। अगर आप एक python की फाइल के अंदर कुछ इस तरीके से इस कोड को लिखते हैं तो आप अपनी पूरी की पूरी text to speech जो है वो फाइल यहाँ पे बना सकते हैं। ठीक है, यानी कि आप text to speech ये इतने से लाइंस ऑफ कोड के अंदर कर सकते हैं अगर आप कोई काम करने वाले हैं। मैं इस कोड को पहले कॉपी करता हूँ और यहाँ पे बताया गया है the speech end point takes in three key inputs, model, text. अब मॉडल हमने जो देना है यहाँ पे वो आ जाएगा, टेक्स्ट आ जाएगा, पाथ आ जाएगा एंड then हमारे पास रिस्पॉन्स आ जाएगा कि किस तरीके से हमारे पास जो चीज़ें हैं वो काम करती हैं। मॉडल हमारे पास दो किस्म के हैं, एक का नाम है T T S minus one या डैश वन, एक का नाम है T T S minus one H D. और ये दोनों मॉडल जो हैं हमारे पास text to speech के मॉडल हैं। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको डिफरेंट किस्म की वॉइसेस सुनाई देंगी। मैं कोशिश करता हूँ अगर ये यहाँ पे प्ले हो
The sun rises in the east and sets in the west.
तो ये अलॉय की वॉइस है जो sun rises in the east and sets in the west, इसके बारे में बात कर रहा है। सो, इस तरीके से हमारे पास और भी वॉइसेज हैं जिनको हम यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमारे पास T T S one and T T S minus text to speech minus one minus H D model, ये दो हमारे पास मॉडल मौजूद हैं। हमारे पास वॉइसेज जो हैं वो Alloy, Echo, Flable, Fable, Onyx, Nova and Shimmer, ये इतनी नामों की हमारे पास जो हैं वो वॉइसेज मौजूद हैं। और यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट किस्म की आउटपुट्स के अंदर हम चीज़ों को सेव कर सकते हैं। सो ये हमारे पास एक बेसिकली एक, अ, जो है वो स्ट्रीम, अ, हमारे पास ये वॉइसेस को सेव करने के लिए तरीकाकार है। आप इसको रियल टाइम में भी चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप ये पूरा कोड लिखें और कोड लिखने के फ़ौरन बाद ही आप यहाँ पे अपनी कोई भी इनपुट डालें और आपका आउटपुट जो है वो स्ट्रीम हो जाएगी आउटपुट एम पी थ्री के अंदर। So this is how you can work. Client आपका openai है और यहाँ पे response client dot audio dot speech dot create के नाम से आप जनरेट कर लेते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से हमारी पूरी की पूरी ऐप बनेंगे और हम कौन सा मॉडल यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। अब इस मॉडल को यूटिलाइज करने के लिए आप इसको जुपिटर नोटबुक में भी काम कर सकते हैं और आपको आप इसको सेपरेट किसी और जगह पे भी इसको लेके जा सकते हैं, लेकिन हम डायरेक्टली इसकी ऐप बनाते हैं और ऐप को बना के देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ज़रूरी चाहिए होंगी। ठीक है, यहाँ पे सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, हम अपने जो मॉड्यूल्स हैं उनको हम यहाँ पे लोड कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ import Streamlit as S T, ये हमने कर लिया और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ creating a text to speech app. ठीक है, यहाँ पे हमने लिखना स्टार्ट कर दिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं import Streamlit as S T from openai. हम यहाँ पे openai से क्या इंपोर्ट करेंगे, openai को। और यहाँ पे मैं अपना इन्वायरमेंट जो है वो Streamlit वाला ही कर लेता हूँ, क्योंकि मेरे पास आज जो हमने काम करना है वो Streamlit के इन्वायरमेंट के अंदर ही करना है। तो वहाँ पे openai हमारे पास पहले ही मौजूद है, तो हमने यहाँ से openai को इंपोर्ट कर लिया। यहाँ पे लिखना है इम्पोर्ट openai और यहाँ पे हम करेंगे इम्पोर्ट ओ एस भी, और इसके बाद देखते हैं हमें और कौन सी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, अब हमने एक फंक्शन क्रिएट करना है। फंक्शन यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्रिएट अ फंक्शन टू, क्या करने के लिए, हमने टेक्स्ट को स्पीच के अंदर कन्वर्ट करने के लिए हमने करना है। ठीक है, और इसके अंदर हम openai की एपीआई की भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके लिए आप सिंपली क्या करेंगे, डिफाइन करेंगे text to speech, text comma voice, और यहाँ पे openai जो हमारे पास है एपीआई वो हम यूटिलाइज कर सकते हैं। रिस्पॉन्स हमारे पास है openai dot text to speech text comma voice हमने यहाँ पे बताना है, और फिर हमारे पास आउटपुट जो है वो डॉट एम पी थ्री के अंदर सेव हो जाएगी राइट बाइनरीज के थ्रू। एज फंक्शन हम जब करेंगे तो हमारा जो भी कंटेंट होगा वो यहाँ पे सेव हो जाएगा। ठीक है, and this is how we can use it. अब इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, हमने आगे क्या करना है, इसी चीज़ को यूज़ करते हुए हम डिस्प्ले कर सकते हैं ऑडियो को ऑन से ऑन the, अ, हमारी जो ऐप होगी उसके अंदर। तो उसके लिए जो भी हमारा ऑडियो होगा उसको हम ऑडियो फाइल को ओपन कर लेंगे समथिंग लाइक this, और उसको हम रीड बाइनरीज के साथ ओपन करेंगे ताकि हमारे पास फाइल जो है वो रीड हो, और फॉर्मेट उसका audio slash M P three हो सकता है, या कोई भी हमारे पास जो भी फॉर्मेट है एम पी थ्री के अलावा भी वो भी हम यहाँ पे लेके आ सकते हैं, और Streamlit के ऑडियो फंक्शन के थ्रू हम करेंगे। फिर हम क्रिएट करेंगे एक फंक्शन टू डिस्प्ले टेक्स्ट, हमारे पास जो भी टेक्स्ट होगा आप उसको जो है वो क्रिएट करेंगे। फिर आप डिस्प्ले द वॉइस ऑप्शन, आप इसको लेके चल सकते हैं। ये मैं सारा काम जानबूझ के, अ, थ्रू गिटहब कोड जो है, गिटहब को पायलट, उसके थ्रू कर रहा हूँ, ठीक है। Create a function to display the voice option, ठीक है। S T write number 1 default, number 2 voice 1, voice 2, voice 3। इसकी बजाय हम अपने मॉडल में जाते हैं और यहाँ से ये जो वॉइसेज हैं इनको हम लेके आते हैं जो हमारे पास पड़ी हैं, कि आप इसमें से कोई भी वॉइसेज जो हैं वो ले सकते हैं। मैं इसको कॉपी करता हूँ, वापस अपने कोड में जाते हैं, फिर display the voice options from these voices. Let's see, मैं यहाँ पे ये वॉइसेज लिख देता हूँ। मैंने सारी वॉइसेज वहाँ पे लिख दी हैं। लेट्स सी हमारे पास कोई फंक्शन जनरेट होता है, नहीं होता, या कैसा हमारे पास फंक्शन जो है वो जनरेट होता है। लेट्स सी, तो हमारे पास सेलेक्ट बॉक्स आ गया, alloy, echo, fable, onyx, nova and shimmer, इन सारी वॉइसेज का हमारा जो वॉइस ऑप्शन है वो बन गया। अब हमारे पास जो टेक्स्ट इनपुट है उसको लेने के लिए हम यहाँ पे टेक्स्ट एरिया देंगे, enter the text to convert into speech, ये वाला लिख दिया। और इसके बाद हम एट द एंड कुछ भी कर सकते हैं इसके अंदर, to display the convert button, हम कन्वर्ट बटन भी यहाँ पे लगा सकते हैं। और मैं सिर्फ फ्लो के साथ मूव कर रहा हूँ। लेट्स सी हमारे पास क्या होता है। Create a function to display the main app. अब हमने मेन ऐप को यहाँ पे डिस्प्ले करने के लिए फंक्शन क्रिएट कर लिया और यहाँ पे हमारी जो ऐप है उसको हमने यहाँ पे रख लिया। लेट्स सी जी हमारे पास क्या बना है, पहले इसको देखते हैं और फिर इसको हम चेक करेंगे कि हमारे पास ऐप एक बनी भी है कि सिर्फ बातें ही हैं, ठीक है। और मैंने गिटहब को पायलट की फंक्शनैलिटी को यहाँ पे जो यूज़ किया जस्ट टू सी कि हमारे पास किस तरीके से आउटपुट आती है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं कोंडा डी एक्टिवेट और माम्बा डी एक्टिवेट करके स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे माम्बा एक्टिवेट स्ट्रीमलिट कर लेता हूँ, अंडरस्कोर ई एन वी जो मेरा इन्वायरमेंट है। And now I am going to do, uh, 13 Streamlit के अंदर और 12 text to speech इसके अंदर आगे एल एस किया तो मेरे पास ऐप डॉट पाई है, तो मैं यहाँ पे Streamlit run app dot py लिखता हूँ। सो लेट्स सी हमारे पास ऐप ओपन होती है और उसके अंदर क्या होता है। I know there might be a lot of other things, वो कौन सी हैं अभी हम मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहली एरर हमारे पास आई है कि ए पी आई नहीं है, openai के अंदर ए पी आई हमारे पास नहीं है। So what I can do, I can just copy this error, can go back और यहाँ पे इस पूरे को सिलेक्ट करके कंट्रोल आई दबा के गिटहब को पायलट की फंक्शनैलिटी को यूज़ करते हैं। एंड लेट्स सी हमारे पास कौन सी एरर है और किस तरीके से ये इसको रिजॉल्व करता है। And you totally get it कि हमारे पास जो ए पी आई है वो इस तरीके से नहीं लिखा जाता, हमारे पास इसको लिखा जाता है openai सिंपली, ठीक है। So I know already the error और अभी इस एरर को हम और भी रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं।
Let's see. ये जनाबे वाला मेरे पास एरर्स आई थी, मैंने इसको रिजॉल्व किया और मैंने एज it is इसे लिख दिया और यहाँ पे इन्होंने ये भी लिख दिया कि openai text to speech हो गया और बाकी चीज़ें ए पी आई वगैरह एटसेट्रा एटसेट्रा। मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद मैं इसको ऑलवेज रन करता हूँ ऐप को और अभी भी हमारे पास सेम जो है वो एरर आ रही है। और उसकी रीज़न क्या है, you already know कि हमारे पास यहाँ पे ए पी आई नहीं आना चाहिए, ठीक है। And we have to do something like this और यहाँ पे openai इस तरीके से आ गया। And then we have to see, मैं यहाँ पे अगर लिखूँ import openai तो ये भी यहाँ पे चलेगा। And then I can try it again, cannot import openai from openai, still I have this error, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, मैंने अपनी, अ, चैट जीपीटी जो हमारे पास है उसके अंदर जाना है, इस ऐप का कोड डालना है, ठीक है, और इस पूरी की पूरी ऐप के कोड को वहाँ पे डाल के हम फिक्स करने की कोशिश करेंगे कि हमारे पास कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो अभी भी इसके साथ नहीं काम कर रही। Let's see. और मुझे पता है कि यहाँ पे क्या हो रहा है, but we will see that. ये जनाब हमारे पास आ गया है चैट जीपीटी। मैंने इसके अंदर अपनी ऐप का पूरा कोड डालूंगा जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, और मैं एंड पे लिखता हूँ fix this code, I am having this error. So error, so मैं यहाँ से अपनी जो एरर है उसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करके इस तरीके से रन करते हैं। Let's see हमारे पास क्या होता है अब। And hopefully you will see कि चैट जीपीटी प्रॉम्प्टिंग के through we can fix anything. और एनीथिंग से मुराद ये है कि आपके सामने यहाँ पे जब फिक्सेशन किसी चीज़ की हो जाएगी you will see a complete code. और I know कि कोड कहाँ पे गलती कर रहा है, लेकिन सिर्फ समझने के लिए हमारे पास जो text to speech का, अ, जो openai के तरीके से काम करने वाली चीज़ है हम उसको देखेंगे। Let's see, ये अभी कोड को और भी रिफाइन करके हमें देगी। हमारा मकसद एट the end अपने कोड को, अ, यूज़ करके एक ऐप बनाना है जिसके अंदर हम चीज़ों को ऐड कर सकें और हम देख सकें कि किस तरीके से हमारे पास फाइनल कोड जो है वो आता है। I know आप में से काफ़ी लोग कह रहे होंगे कि फिर हमें coding सीखनी चाहिए कि नहीं। प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग मैं कहता हूँ पहले आप सीखें, फिर आहिस्ता आहिस्ता coding की तरफ आएँ। अब देखते हैं कि जी हमारे पास ये जो कोड इसने दिया है ये काम करता है कि नहीं करता। मैं इसको कोड को सेव करता हूँ।
सेव करने के बाद मैं दोबारा से इन्वायरमेंट में जाके इसको रन करने की कोशिश करता हूँ। सो, सी डी तेरह बारह यहाँ पे ये जनाबे वाला हमारे पास कोड ट्रांसफ़र होके कुछ इस तरीके से आ गया। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ हेलो हाउ आर यू, ये मैंने लिखा और इसको अलॉय की वॉइस में कन्वर्ट करता हूँ तो वो कह रहा है कि audio has no attribute create. ठीक है, अब आई नो कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। पहली चीज़ तो ये है कि हमारे पास यहाँ पे openai की ए पी आई की डालनी है। ऑब्वियसली ए पी आई कीज़ जो मैं कल परसों से आपको बार बार बता रहा हूँ, यहाँ पे टी टी एस की मैं एक ए पी आई की बनाता हूँ ऑन अपने लिए ऑनलाइन कुछ इस तरीके से। लेट्स सी, मुझे लगता है कि लिमिट ख़त्म हो गई है मेरे पास ए पी आई कीज़ की, but I can try again. A P I की बन गई है, नहीं लिमिट ख़त्म हुई, बच पे बच गए हैं हम। यहाँ पे मैं ए पी आई की डालता हूँ और इसको मैं सेव करता हूँ और अपनी ऐप को दोबारा से रन करता हूँ। यहाँ पे हेलो हाउ आर यू को कन्वर्ट करते हैं तो स्टिल ये एरर आ रही है। अब इस एरर को उठाता हूँ, चैट जी पी टी में जाता हूँ, उसको कहता हूँ कि ये एरर अभी भी आ रही है। लेट्स सी, लेट्स सी जी हमारे पास ये किस तरीके से काम करता है। अब अब ये हमें और तरीकों में लेके जाने लग गया है। ठीक है, समझ आ गई बात की। So now it's asking us कि आप गूगल text to speech जो है उसको यूज़ कर लें, उसकी एस डी के फाइल ले लें और फिर उस पर काम करें, but we don't have to do that. Basically हमने जिस पे काम करना है वो यही हमारे पास एक ऐप है जिसके ऊपर हमें काम करना ज़रूरी है। अब इसी वजह से कुछ चीज़ें आपके सामने मैं गोश गुजार करता हूँ। मैं यहाँ पे अब ऐप का कोड एक रख रहा हूँ, यहाँ पे मैंने पेस्ट किया ये ऐप का कोड, ठीक है। अब इसके ऊपर हम काम करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरीके से हमारे पास पूरी की पूरी ऐप बना के देगा या नहीं भी देगा, राइट। सो मैंने ये ऐप का कोड आपको क्यों दिया है, क्योंकि, अ, हमारे एक स्टूडेंट हैं रिजवान भाई, उन्होंने इस पे काम किया हुआ है। And now I am just gonna show you the function किस तरीके से ये काम करता है। अब जितना भी लेक्चर आपके सामने मैंने पहले परफॉर्म किया ये गिटहब को पायलट को यूज़ करके किया और साथ में चैट जीपीटी को। Point to be noted, chat GPT और गिटहब को पायलट की कुछ लिमिटेशंस हैं। क्यों? क्योंकि जो रिसेंट मॉडल्स नवंबर के अंदर आए हैं, अगर चैट जीपीटी उन मॉडल्स पे ट्रेन है तो फिर ही आपको सोल्यूशन देगा, अदरवाइज नहीं देगा। अगर आपके पास वो मॉडल्स मौजूद नहीं हैं जो रिसेंटली ट्रेन हुए हैं तो you have to rely on something else. Secondly, ये जो ऐप्स आप बनाते हैं इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि आप खुद से coding करें और छोटे-छोटे फंक्शंस को समझें। सेकंड तरीका क्या है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ, फिर हम ऐप की तरफ चलते हैं। आपने ये text to speech मॉडल पे जाना है, ये इसकी पूरी डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है। आपने क्या करना है, हारपा डॉट ए आई के नाम से एक एक्सटेंशन है जो मैंने आपको पहले भी बताई थी, हारपा ए आई के नाम से। आपने एक इस एक्सटेंशन को ओपन कर लेना है, ठीक है, और गूगल के अंदर एक्टिव कर लेना है। जैसे आप एक्टिव करेंगे तो ये एक्सटेंशन एक को पायलट है जो आपके पास यहाँ पे आ जाएगा और आपका चैट जीपीटी का अकाउंट इसके साथ लिंक हो जाएगा। तो मैंने उसको किया हुआ है। अब यहाँ पे हारपा के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे जो भी क्वेश्चन पूछेंगे वो सारे के सारे क्वेश्चंस के answer based on this web page आपके पास आएंगे, ठीक है। सो आप क्या कर सकते हैं, आप यूजुअली इसी वेब पेज जहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन लिखी हुई है यहाँ पे चैट जीपीटी को यूज़ करने के बजाय आप हारपा की एक्सटेंशन को यूज़ करके पूरी की पूरी ऐप बना सकते हैं, and that app can help you. Secondly obviously वही बात है कि आपको थोड़ी बहुत coding आनी चाहिए और आप उस coding के बेस पे अपनी ऐप को जनरेट करें। अभी के लिए आपको मैं पूरा कोड जो है वो दिखा देता हूँ एक दफ़ा, और ये ऐप किस तरीके से काम करती है उसके बारे में भी हम देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि आपने ये चार लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट करना है। चार लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट करने के बाद आपने एक फंक्शन लिखना है to convert text to speech modified to explicitly use an API key. हमने क्या यहाँ पे किया हुआ है बेसिकली, खासतौर पे रिजवान भाई का ये कोड है, मैं बार-बार उनको इस वजह से मेंशन कर रहा हूँ because you should know कि ये किसने काम किया है। text to speech का आपने फंक्शन बनाया है, आपने एपीआई की भी यहाँ पे देनी है, टेक्स्ट भी देना है स्ट्रिंग के अंदर, देन इट विल वर्क। अब ये क्या करेगा, ये फंक्शन की डेफिनेशन है कि ये फंक्शन क्या करने वाला है। This converts text to speech using openai T T S minus one model, T T S dash one model and saves the output as M P three file explicitly using an API key for authentication. तो आपने क्या करना है बेसिकली, आपके पास एपीआई की होनी चाहिए, ठीक है, something like this, API key is equal to API key जो आप यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, and then you will have some kind of temporary file. और ये फंक्शन इन्होंने ऐड किया यहाँ पे कि आप इस, इसके अंदर बेसिकली स्पीच फाइल पाथ देंगे, टेम्परेरी जो होता है, and then client dot audio dot speech create कर यहाँ पे आप फंक्शन देंगे, जिससे क्या होगा tts-1 मॉडल को अलॉय के नाम से ये चेंज करेगा।
And then you can have your file after the this function is done. तो बेसिकली ये टेक्स्ट को लेगा, डिफरेंट जो आपके एक ही यहाँ पे वॉइस है इसको चेंज करेगा और यहाँ पे tts-1 मॉडल को यूज़ करेगा। अगर आप यहाँ पे माइनस एच डी लिख देंगे तो आपके पास वो वाला आ जाएगा, but for now this one is working. Then आप text to speech कन्वर्टर है ये, ये इसका कवर पेज है और ये मार्कडाउन के अंदर इन्होंने लिखा हुआ है कि इस ऐप का क्या फंक्शन है। एपीआई की, यहाँ पे आपसे टेक्स्ट इनपुट में एपीआई की मांगी जाएगी और वो एपीआई की उस फंक्शन के अंदर यूज़ हो जाएगी। यूज़र इनपुट आपने देनी है, अपना टेक्स्ट यहाँ पे लिखना है और यहाँ पे वो वाली जो टेक्स्ट होगा वो बाद में, अ, यूज़र इनपुट के अंदर आ जाएगा। फिर अगर वो बटन कन्वर्ट का प्रेस होता है तो आपकी एपीआई की जो है वो आ जाएगी, अगर नहीं है एपीआई की दी हुई तो ये एरर आएगी। एंड then else क्या होगा, speech path text to speech चलेगा based on the input text. आपकी ऑडियो के अंदर राइट, अ, रीड बाइनरी आएगी और ऑडियो एम पी थ्री फाइल को आप देख सकेंगे। सेम वही फंक्शन है लेकिन एक, अ, सिंपल वे में लिखे हुए हैं। Delete the temporary file after the use, आप जब भी उसको यूज़ कर लेंगे तो आप इसको टेम्परेरी फाइल को देख सकते हैं। ये उनके जो फुटर हैं रिजवान भाई के, और इनसे आप अंदाज़ा लगा सकेंगे कि किस तरीके से ये पूरे का पूरा फंक्शन चलता है। अब यहाँ पे मैं इस ऐप को रन करता हूँ पहले, फिर हम देखते हैं कि ये ऐप हमारे साथ किस तरीके के कमालात कर सकती है और फिर हम इस पर काम करते हैं। लेट्स सी, यहाँ पे मेरे पास एरर आ रही है, क्यों? क्योंकि आई रिमेंबर कि मैंने रिसेंटली openai को इंस्टॉल किया था, पिप इंस्टॉल openai और इसको माइनस यू करता हूँ क्योंकि एक ऐप के अंदर मैंने इसको डाउनग्रेड किया था। So now I have to upgrade this, इसी वजह से ये मुझे एरर आ रहा था और पिछली में भी इसी वजह से एरर आ रहा था, अदरवाइज ये ऐप ऑटोमेटिकली बन जानी थी, कोई एरर नहीं था। नाउ openai जो है मेरे पास अपग्रेड हो गई है, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। Hopefully now it will, it will work and here you go. ठीक है, सो जो पिछली एरर आई थी वो बेसिकली इसी वजह से आई थी because my, uh, task was not, uh, my pip, my openai library was not working really well. मेरे पास कोड सेव है, मैं इस कोड को उठा के दोबारा से चेक भी कर सकता हूँ if this app is working fine. But पहले रिजवान भाई वाली ऐप देख लेते हैं। ये इन्होंने एक इमेज क्रिएट किया, आप अपनी मर्जी से भी, मर्जी से भी इमेज क्रिएट कर सकते हैं और ये कवर फोटो के ऊपर आ जाएगी। And then you have to put your openai की एपीआई की। मैं यहाँ पे अपनी एपीआई की जो है वो यहाँ पे ऐड करता हूँ और यहाँ पे देखते हैं, hello welcome to our, uh, our text to speech converter. मैं यहाँ पे कन्वर्ट करता हूँ, it will start working and at the end you have all the things.
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
ठीक है, अब आपको आवाज़ आई होगी, इस तरीके से आप अपनी आवाज़ को कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। दोबारा मैं सुनाता हूँ आपको, आपको शायद आवाज़ आए।
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
It will start working and at the end you have all the things. तो आपको आवाज़ आ रही है, that's, that's what I wanted to check. अब यहाँ पे इस ऐप के अंदर जो थोड़ी बहुत खामियाँ हैं उसको भी हम रिजॉल्व करेंगे, लेकिन पहले, उससे पहले मैं वापस जाता हूँ और यहाँ पे अपनी जो मैंने पहले ऐप क्रिएट की थी उसका कोड पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद हम इसको ऐप को दोबारा से रिफ़्रेश करते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि जो मैंने पहले ऐप क्रिएट की थी वो काम करती है कि नहीं करती। अगर ये ऐप काम करती है that means everything is working fine and we don't need to worry about any kind of code at the end. Sorry, I just need to check it again. मैं API की डाल रहा हूँ कोड के अंदर just for the sake that it should work. Let's see. Hi, hello there. Hmm. Still there are some things going on. मैं क्या करता हूँ, ये वाला पूरा एरर उठाता हूँ, यहाँ पे वापस आता हूँ एंड कंट्रोल आई करके इस जगह पे इस एरर को मैं डालता हूँ। This is not working. Uh, API के अंदर प्रॉब्लम है, API key, this is fine. चलें इसके ऊपर टाइम हम वेस्ट नहीं करते इस वक्त के लिए। This is API, API key and, uh, here you go, text area, user input और API key. खैर, uh, मैं उस पर अभी टाइम नहीं लगाता क्योंकि मेरे वर्जन्स का इशू है, I don't want to work on that now. लेकिन ये ऐप जो है ये आपके सामने हाजिर है और इसके थ्रू आप काम कर सकते हैं and this is how it is working. मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ, यहाँ पे आप अपनी API की डालते हैं तो मेरे पास API की अपनी पड़ी हुई है और यहाँ पे की आई एंड कन्वर्ट करते हैं और it will take some time and here you go.
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
ठीक है, अब एक काम आपने क्या करना है, आपने इसी स्पीच के अंदर एक फंक्शन ऐड करना है टू चूज मॉडल या वॉइसेस। ठीक है, और इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप बेसिकली अपना एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ, यहाँ पे अगर मैं ये लिखता हूँ मॉडल, uh, and list the, या यहाँ पे लिखता हूँ create a select box for a model, model is equal to select model box T T S one one minus H D. तो यहाँ पे मैं ये लिख देता हूँ, लेट्स सी। और दूसरा हम करते हैं create a select box for, for the vocal. तो हमने वही नाम लिखने हैं जो हमारे पास हैं ऑनलाइन। तो मैं वहीं पे जाता हूँ दोबारा, यहाँ से नाम जो हैं वो लिस्ट उठा लेता हूँ, ये वाली, इनको कॉपी करके वापस कोड में जाते हैं और यहाँ पे मैं इसे बोलता हूँ from this and now it will create voice. ठीक है, सो हमारे पास यहाँ पे मॉडल के अंदर मॉडल आ जाएगा और वॉइस के अंदर वॉइस आ जाएगी and hopefully it will work fine at the end. Let's see, इसको चेक करते हैं and here you go. Let's see, हमारे पास मैं टी टी वन एस रखता हूँ और इको वॉइस रखता हूँ, यहाँ पे अपनी ए पी आई की डालता हूँ। ये मैंने ए पी आई की डाली, एंटर प्रेस किया, कन्वर्ट करते हैं, it is working,
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
Voice change हो गई है। अगर आप यहाँ पे ऑनिक्स रखेंगे कन्वर्ट,
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
ठीक है, तो ये आवाज़ डिफरेंट आ गई है। मैं यहाँ से इसको शिमर रखता हूँ, शिमर कैसा नाम है,
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
ठीक है। इसके बाद अगर मैं ऑनिक्स रखूँ,
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
ठीक है, तो ये आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं वन एच डी करूँगा, now you will see a change. Audio time लेगा, थोड़ा सा स्पीड स्लो होगी, but at the end quality बहुत ज़बरदस्त होगी।
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
अब एच डी क्वालिटी के अंदर चीज़ आ रही है, ठीक है, ये तो हमने बना ली। अब हमारे पास दो फंक्शन ऐड हो गए। इसको अगर मैं साइड बार में लेके जाना चाहूँ, I can do that one as well, या text to speech के नीचे लेके आना चाहूँ वो भी मैं कर सकता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, ये जो मैंने दो बॉक्सेस बनाए हैं इसको मैं कंट्रोल एक्स करके यहाँ से मैं नीचे ले जाता हूँ आफ्टर the API key, ठीक है, यहाँ पे इसको ले लेते हैं, ठीक है, एपीआई की के नीचे। अब यूज़र इनपुट हम पूछेंगे और यहाँ से बाकी चीज़ हम यहाँ पे ले आएंगे। एस टी हो गया, यहाँ पे एपीआई की आ जाएगी, text to speech आ जाएगा and so on so forth. अब इसके अंदर हमें एक और चीज़ ऐड करनी है, डाउनलोड का बटन, क्योंकि ज़ाहिर बात है जब भी कोई बंदा इसको इस तरह की ऐप को यूज़ करेंगे at the end they needed to have a download button at the end, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ add a download button to download the final audio. ये तो हमारे पास मार्कडाउन आ गया।
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
Okay, तो ये हमारे पास लिंक आ जाएगा, but we need to add the button final audio. इसको मैं ऐसे करता हूँ, if S T dot button download, I see वो टेम्परेरी सेव कर रहे हैं। Okay right, text to speech आ गया, स्पीच पाथ यहाँ पे एपीआई की user input S T आप you know right format audio dot binary, right. Okay, let's try this app first now again. यहाँ पे क्लिक करते हैं, एपीआई की को पेस्ट करते हैं, एंटर करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। एपीआई की सही नहीं है, एपीआई की को दोबारा रखते हैं, यहाँ पे कन्वर्ट करते हैं,
Hello, welcome to our text-to-speech converter.
ठीक हो गया, एवरीथिंग इज़ फाइन। यहाँ पे, अ, अब मैं बाकी लोगों से गुजारिश करूँगा, ये ऐप जो है इसका कोड मैं शेयर कर रहा हूँ, अ, अगर रिजवान भाई इसकी इजाज़त देंगे, होपफुली उन्हें कोई मसला नहीं होगा क्योंकि ये ओपन सोर्स है पहले भी।
तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जब भी आप ऐसी ऐप बनाएं, आप जो यहाँ पे रिव्यू दिया जाता है आपकी ऐप का या टेस्टिंग की जाती है, तो प्लीज़ इसको आप ऐड किया करें। अब इसमें क्या कमी है, एक तो मॉडल की कमी थी जो मैंने आपको बता दिया। सेकंड, आप ये करें कि जब भी कोई ऑडियो बने यहाँ पे आप उसको डाउनलोड भी कर सकें। एंड I know कि डाउनलोड करने के लिए आप अगर यहाँ पे क्लिक करके सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर लेंगे ना, तो आपके पास एम पी थ्री फाइल यहाँ पे डाउनलोड भी हो जाएगी, राइट। लेकिन it, it's not enough, you should be really careful whenever you are working on these kind of files. आपको बाकायदा उसको एम पी थ्री फाइल में सेव करवाना है, इसको ना कि किसी और फाइल के अंदर सेव करवाना है। So please provide the functionality to download this as an M P three और वेव और अदर फाइल। तो आप यहाँ पे क्या करें, आप यहाँ पे एक फंक्शनैलिटी ऐड करें जिससे क्या हो कि text to speech जो है ये तो होगी वैरायटीज़, ये the default response is M P three but other formats like Opus, A A C, FLAC and P C M, ये जो हैं इनको भी ऐड करें, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक सिलेक्ट बॉक्स ऐड करें जो मैं पहले ही कर देता हूँ यहाँ पे, सिर्फ आपको बताने के लिए ताकि बाकी लोग जो हैं इससे वो थोड़ा सा फ़ायदा भी ले सकें कि यहाँ पे आप ऐड करें कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ download, uh, audio format select box from M P three, Opus and these. तो आप क्या करेंगे, इस फंक्शनैलिटी को ऑडियो फॉर्मेट वाली को आप ऐड करेंगे और ये जो ऑडियो फॉर्मेट है it should be inside the function, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको कमेंट आउट कर देता हूँ अभी के लिए ताकि ऐप सही से काम करती रहे। So please add this function, add the download button, और आपका ये फिर ऐप जो है ये बेस्ट परफॉर्मिंग ऐप हो जाएगी मेरे ख्याल से। डाउनलोड बटन भी ऐड करें, ठीक है जी। तो ये ऐप अभी आपके सामने आने वाली है, आप इसको देखिएगा। जैसे मैं यहाँ से लेक्चर ख़त्म करता हूँ मैं इसको अपलोड कर दूंगा, पुश कर दूंगा, and then you can utilize the power of this app. अब नेक्स्ट ऐप की तरफ हम जाने वाले हैं।